Hello friends, good evening. मैं Deepak Sahu CGPSC handwritten notes के यूट्यूब चैनल में आप सभी का पुनः स्वागत करता हूं। आज हम मेंस आंसर राइटिंग का सैंतीसवां दिन का मॉडल आंसर देखने जा रहे हैं। तो आप जो आंसर राइटिंग लिखे हैं निकाल लीजिए। बहुत ही कम छात्र सम्मिलित हो रहे हैं। चलिए जितने भी छात्र हो रहे हैं कम से कम आप सभी मॉडल आंसर चेक कीजिए और नोट्स बनाते जाइए, क्योंकि ये आपका फ्यूचर में काम आएगा। और सही तरीके से लिखने का प्रयास कीजिए। गूगल आपका काम नहीं आने वाला, प्रतिदिन आप गूगल का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। चलिए आज हम दर्शन शास्त्र एवं छत्तीसगढ़ के जो इतिहास के आप सभी को प्रश्न दिए गए थे उसका मॉडल आंसर देखने जा रहे हैं। जिनको भी नोट्स चाहिए होगा इस नंबर पर एसएमएस करके प्राप्त कर सकते हैं। पहले समझते हैं, कल आप सभी को कुछ प्रश्न दिए गए थे जिसमें पर्सनल एसएमएस आया था, मतलब डाउट है। पहला डाउट था दर्शन शास्त्र के स्वरूप, दर्शन शास्त्र का स्वरूप आपसे पूछा गया था। तो बहुत से छात्र शब्द मीमांसा, ज्ञान मीमांसा, तत्व मीमांसा, तर्कशास्त्र, मूल्य मीमांसा इसके बारे में उल्लेख किए थे। तो देखिए, दर्शन शास्त्र का जो विषय क्षेत्र है अत्यंत व्यापक है। जो आप कल लिखे थे वह दर्शन शास्त्र का विषय क्षेत्र है, जो दर्शन शास्त्र के अनेक शाखाएं हैं, जिसमें आप लिखे थे शब्द मीमांसा, ज्ञान मीमांसा, तत्व मीमांसा, मूल्य मीमांसा के बारे में। ठीक है, इसी के अंतर्गत आपको आने वाले दिनों में धर्मशास्त्र, दर्शन, इतिहास दर्शन, सामाजिक दर्शन सभी देखने को मिलेगा। ठीक है, इसके अलावा कुछ छात्र दार्शनिक विधियां के बारे में पूछ रहे थे। तो देखिए, दार्शनिक विधियां क्या है, ये आपका दो प्रकार का होता है। एक में समीक्षात्मक मूल्यांकन किया जाता है और दूसरा में परिकल्पनात्मक होता है।
तो समीक्षात्मक में क्या होता है, जो साइंस कहता है उसको प्रूफ जैसे करता है, दर्शन विज्ञान और सामान्य विधि द्वारा समीक्षात्मक विधि का मूल्यांकन किया जाता है। दूसरा है आपका परिकल्पनात्मक मूल्यांकन। इसमें क्या है, चिंतन द्वारा परिकल्पना की जाती है, इंद्रिय अनुभव किया जाता है, यही परिकल्पनात्मक दर्शन के अंतर्गत आता है। तो ये आपके दार्शनिक विधियां हैं और जो कल आप लिखे थे वह दर्शन शास्त्र का विषय क्षेत्र है। ठीक है, तो चलिए आज का प्रश्न शुरुआत करते हैं। आज का पहला प्रश्न था, छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का उल्लेख कीजिए। ये आप जब भूगोल का छत्तीसगढ़ का निर्माण गठन देखेंगे वहाँ आपको इसका वीडियो देखने को मिल जाएगा। तो कम से कम इसको तो गलत नहीं लिखना था, और जो छात्र नहीं लिखे थे कम से कम आपको प्रयास जरूर करना था। छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का उल्लेख कीजिए। उत्तर, ठाकुर प्यारेलाल द्वारा सन 1946 में पृथक छत्तीसगढ़ राज्य की मांग के संदर्भ में छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच की स्थापना की गई। इस संघ द्वारा तत्कालिक भाटापारा नगरपालिका चुनाव में अपने प्रत्याशी खड़े किए और उल्लेखनीय सफलता प्राप्त करते हुए छत्तीसगढ़ की मांगों को आगे बढ़ाया। प्रीलिम्स में क्या अध्ययन करते हैं कि छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का गठन किसने किया है, तो किसने किया है, ठाकुर प्यारेलाल। कब किया गया है, तो 1946। तो एक बार और देख लीजिए छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच के बारे में। छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का उल्लेख कीजिए। ठाकुर प्यारेलाल द्वारा सन 1946 में पृथक छत्तीसगढ़ राज्य की मांग के संदर्भ में छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच की स्थापना की गई। इस संघ द्वारा तत्कालिक भाटापारा नगर पालिका चुनाव में अपने प्रत्याशी खड़े किए गए और उल्लेखनीय सफलता प्राप्त करते हुए छत्तीसगढ़ की मांगों को आगे बढ़ाया। ये रहा आपका आज का पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न आपसे पूछा गया था, छत्तीसगढ़ महासभा क्या था? तो जो मेंस इस साल एग्ज़ाम देने वाले थे, क्या हुआ जी, आज पुनः पुनर्विचार करने वाले थे हाईकोर्ट के द्वारा, क्या हुआ सभी अवगत हो चुके हैं।
दूसरा प्रश्न था, छत्तीसगढ़ महासभा क्या था? देख लीजिए छत्तीसगढ़ महासभा के बारे में। उत्तर, राजनांदगांव में खूबचंद बघेल की अध्यक्षता में 1956 में एक राजनीतिक सम्मेलन आयोजित किया गया, जिसमें छत्तीसगढ़ महासभा गठन किया गया, जिसके अध्यक्ष खूबचंद बघेल चुने गए, जबकि दशरथ चौबे, हरि ठाकुर और केयूर भूषण जैसे नेता इस संस्था में महत्वपूर्ण पदों पर चुने गए और प्रस्ताव पारित करते हुए शासन से अलग छत्तीसगढ़ राज्य की मांग की। ये आपका आज का दूसरा प्रश्न था, छत्तीसगढ़ महासभा क्या था? तो राजनांदगांव में खूबचंद बघेल की अध्यक्षता में 1956 में एक राजनीतिक सम्मेलन आयोजित किया गया, जिसमें छत्तीसगढ़ महासभा का गठन किया गया, जिसके अध्यक्ष खूबचंद बघेल चुने गए, जबकि दशरथ चौबे, हरि ठाकुर और केयूर भूषण जैसे नेता इस संस्था में महत्वपूर्ण पदों पर चुने गए और प्रस्ताव पारित करते हुए शासन से अलग छत्तीसगढ़ राज्य की मांग की। ये आज का दूसरा प्रश्न। चलिए दर्शन शास्त्र का प्रश्न प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न आप सभी को क्या गया, दिया गया था? दर्शन शास्त्र का, सॉरी, धर्म दर्शन का स्वरूप बताइए। ये आपको तीसरा प्रश्न के रूप में दिया गया था कि धर्म दर्शन का स्वरूप बताइए। तो देख लीजिए धर्म दर्शन का स्वरूप क्या है। धर्म दर्शन दर्शन शास्त्र की एक शाखा है। जब दार्शनिक दृष्टि से धर्म का अध्ययन किया जाता है तो उसे धर्म दर्शन कहते हैं। धर्म विश्वास, मूल्य, आचरण, नियम तथा कर्मकांडों की एक व्यवस्था है। अधिकांश धर्म किसी न किसी अलौकिक शक्ति पर विश्वास करते हैं। धर्म में मृत्यु उपरांत जीवन पर भी विचार किया जाता है। विश्व में अनेक धर्म प्रचलित हैं, जिनमें मुख्य हैं ईसाई, हिंदू, इस्लाम, यहूदी, सिख, फारसी, जैन और इत्यादि। तो धर्म दर्शन का स्वरूप क्या है? तो धर्म दर्शन दर्शन शास्त्र की एक शाखा है। जब दार्शनिक दृष्टि से धर्म का अध्ययन किया जाता है तो उसे धर्म दर्शन कहते हैं। धर्म विश्वास, मूल्य, आचरण, नियम तथा कर्मकांडों की एक व्यवस्था है। अधिकांश धर्म किसी न किसी अलौकिक शक्ति पर विश्वास करते हैं। धर्म में मृत्यु उपरांत जीवन पर भी विचार किया जाता है। यह सभी आप अवगत हैं इसके बारे में।
विश्व में अनेक धर्म प्रचलित हैं जिनमें मुख्य है ईसाई, हिंदू, इस्लाम, यहूदी, सिख, फारसी, जैन आदि। ये आज का आपका तीसरा प्रश्न। चौथा प्रश्न था, धर्म दर्शन की मुख्य विशेषता को समझाइए। तो क्या है धर्म दर्शन की मुख्य विशेषता? तो आइए बात करते हैं। उत्तर, धर्म दर्शन की मुख्य विशेषता निम्नानुसार है। तो क्या है देख लेते हैं। पहला, धर्म दर्शन की विषय वस्तु धर्म है। आशय क्या है? जो धर्म दर्शन है उसमें एक विषय का अध्ययन न करके, एक धर्म का अध्ययन न करके इसमें एक या एक से अधिक धर्मों का अध्ययन किया जाता है। तो यही है पहला, धर्म दर्शन की विषय वस्तु धर्म है। तो क्या है, इसमें एक या एक से अधिक धर्मों का अध्ययन किया जाता है। दूसरा, धर्म दर्शन का विषय क्षेत्र अत्यंत व्यापक है। कैसे है? किसी भी धर्म के स्वरूप, उसकी मान्यता, विश्वास, आचरण, धार्मिक भाषा के साथ साथ विभिन्न धर्मों में जो तुलना, धार्मिक सद्भाव, धार्मिक धर्मनिरपेक्षता आदि विषय शामिल होते हैं। तो इस तरह से आपका जो धर्म धर्म दर्शन है इसका विषय क्षेत्र अत्यंत व्यापक है। देख लिए क्यों है, क्योंकि इसकी मान्यता है, विश्वास है, धार्मिक भाषा है, आचरण है, धर्मनिरपेक्षता है, ये सभी आपके विषय क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। तीसरा क्या है, धर्म दर्शन धार्मिक भाषा का विश्लेषण करता है। कैसे करता है? तो जो वास्तविक अर्थ है किसी भी धार्मिक भाषा के वास्तविक जो अर्थ हैं उसको जानने व विश्लेषण करने की प्रयास होती है। यही है धार्मिक भाषा का विश्लेषण करता है। चौथा, धार्मिक विश्वासों का समीक्षात्मक मूल्यांकन करता है। तो धार्मिक विश्वास क्या है? ईश्वर है। तो ईश्वर क्या है? ईश्वर है तो क्या ईश्वर का अस्तित्व है? कैसे आप सिद्ध करेंगे? क्या इसका प्रमाण है? यही धार्मिक विश्वासों का समीक्षात्मक मूल्यांकन पर प्रश्नों पर विचार किया जाता है। ये आपका चौथा। पांचवा क्या है? धार्मिक अवधारणा का स्पष्टीकरण करता है।
पांचवा क्या है? धार्मिक अवधारणा का स्पष्टीकरण करता है। कैसे करता है? तो धर्म दर्शन में हम देखें कि विभिन्न धर्म में ईश्वर है, आत्मा है, परलोक है, दृष्टि, शुभ अशुभ आदि की विभिन्न अवधारणाएं होती है। इस तरह से धर्म दर्शन का इसका व्यापक विश्लेषण किया जाता है। तो इस सभी जो आत्मा है, परलोक है, दृष्टि है, इसका स्पष्टीकरण भी आवश्यक है। छठवां क्या है? धार्मिक दर्शन मूलभूत प्रश्नों पर विचार करता है, जैसे धर्म का स्वरूप क्या है, जो आप धार्मिक विश्वास मानते हैं उसका आधार क्या है, धार्मिक मान्यताओं की सभ्यता क्या है। यही है आपका धार्मिक दर्शन मूलभूत प्रश्नों पर विचार करता है। ठीक है। सातवां, धर्म दर्शन सामान्य सिद्धांतों की खोज करता है। तो ये रहे आपके चौथे प्रश्न, धर्म दर्शन की मुख्य विशेषता को समझाइए। ठीक है। पांचवा प्रश्न, धर्मशास्त्र और धार्मिक दर्शन से धर्म दर्शन भिन्न है, कैसे? पांचवा प्रश्न आपसे पूछा गया था कि धर्मशास्त्र और धार्मिक दर्शन से धर्म दर्शन भिन्न है, कैसे? धर्मशास्त्र धर्म विशेष की मान्यताओं को महिमा मंडित करता है। पुनः सुनिए, धर्मशास्त्र धर्म विशेष की मान्यताओं को महिमा मंडित करता है। धार्मिक दर्शन विशेष की अवधारणा में दार्शनिक रूप से पुष्टि करता है। तो धार्मिक दर्शन क्या है? धार्मिक दर्शन विशेष की अवधारणाओं में दार्शनिक रूप से पुष्टि करता है, जबकि धर्म दर्शन निरपेक्ष भाव से अध्ययन है। तो ये रहे आज के प्रमुख पांच प्रश्न का MODEL-ANSWER। इस तरह से आपका छत्तीसगढ़ का इतिहास पूर्णतः कंप्लीट होता है। इसके अंतर्गत जो प्रश्न आएंगे आप प्रीलिम्स में जो टॉपिक पढ़ते हैं उसको लिख लीजिएगा। शनिवार मेगा टेस्ट में आपको और सम्मिलित प्रश्न दे दिए जाएंगे। कल से आपका दर्शन शास्त्र का ही प्रश्न सॉल्व कराया जाएगा शुक्रवार तक, शनिवार को तो मेगा टेस्ट है। उसके बाद आपका सोमवार को लोक प्रशासन और संविधान दोनों की कक्षा प्रारंभ हो जाएगी और सोमवार से ही आपका लोक प्रशासन और दर्शन शास्त्र शब्द सीमा के अनुसार आपका मेंस आंसर राइटिंग प्रारंभ हो जाएगा।
ध्यान रखिएगा, शब्द सीमा के अनुसार ही लिखेंगे प्रारंभ से ही लोक प्रशासन और दर्शन शास्त्र को। जिन्हें भी लोक प्रशासन और संविधान इसका रजिस्ट्रेशन कराना हो तो दिए हुए नंबर पर आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। मान लीजिए आप पढ़ लिए हैं, अगर दर्शन शास्त्र का नोट्स चाहते हैं, इसकी कक्षा अभी नहीं हो पाएगी, जो भी है आपको मॉडल आंसर में समझाने का प्रयास किया जाएगा। दर्शन शास्त्र का नोट्स चाहिए तो इस नंबर पर एसएमएस कर दीजिएगा। शब्द सीमा के अनुसार ही पिछले जो विगत वर्ष में पिछले साल जैसे सिलेबस चेंज हुआ है उसके अनुसार नोट्स तैयार किया गया है, जो एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो जिनको भी चाहिए होगा दिए हुए नंबर पर व्हाट्सएप एसएमएस करके प्राप्त कर सकते हैं। जो छात्र नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और जो मेंस आंसर राइटिंग आज पहली बार देख रहे हैं उनको बता देता हूँ, सुबह नौ से लेकर दस के बीच आपको प्रश्न दिया जाता है। मेंस आंसर राइटिंग का ग्रुप बना है, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो रजिस्ट्रेशन करा लीजिएगा। वहाँ सोमवार से लेकर शुक्रवार तक आपको मॉडल आंसर से चेक करना है। शनिवार को आपको मेगा टेस्ट पर फीडबैक दिया जाता है। ठीक है, जिनको भी ज्वाइन करना होगा इसी नंबर पर आप रजिस्ट्रेशन भी करा सकते हैं। तो मिलते हैं कल नई सुबह और नए प्रश्नों के साथ। आज के लिए विदा दीजिए, धन्यवाद, शुभ रात्रि।